तो आज का इस वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं सिर्फ गवर्नमेंट स्टॉक के बारे में, जो कि उन्होंने अनाउंस कर दिया अपने Dividend को और बोनस को। तो हम बात करने वाले हैं India Oil जैसे के साथ साथ आठ ऐसे गवर्नमेंट स्टॉक जिन्होंने रिसेंटली अनाउंस कर दिया है अपने Dividend को, अपने stock bonus को, अपने इन्वेस्टरों के लिए। तो ये वीडियो को भी ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। Hello everyone, welcome to the Money Pump. चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला गवर्नमेंट स्टॉक है जिसका नाम है महानगर गैस लिमिटेड, जिसका करंट प्राइस अभी तेरह सौ बारह रुपीज़ के आसपास से देखने को मिल रहा है। क्योंकि ये कंपनी गैस से रिलेटेड काम करती है, इन्होंने रिसेंटली ही अनाउंस कर दिया है अपने इन्वेस्टरों को Dividend का बेनिफिट देने का, जो कि ट्वेल्व रुपीज़ पर शेयर, मतलब कि अगर आपके पास इसका एक शेयर है तो उसके बदले में आपको बारह रुपीज़ मिलेंगे। तो इन्होंने एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट दोनों ही अनाउंस कर दिया है, साथ में ही फाइव फरवरी तक इन्होंने देने का अनाउंसमेंट किया है। अगर आपको इसका Dividend चाहिए होगा या इसका बेनिफिट चाहिए होगा तो फाइव फरवरी से पहले यानी चार फरवरी तक इसे बाई करके अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो इस शेयर को वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड कीजिए और इस शेयर को ध्यान देते रहिए। अगला स्टॉक है सी ई एस सी लिमिटेड, जो कि इस कंपनी का इलेक्ट्रिक यूटिलिटीज़ में इनका काम है। इनका जो करंट प्राइस है वो वन फोर्टी रुपीज़ के आसपास हमें देखने को मिल रहा है मात्र। इन्होंने रिसेंटली अनाउंस कर दिया है अपने इन्वेस्टरों को Dividend का बेनिफिट देने का, जो कि 4.5 रुपीज़ पर शेयर देने का इन्होंने अनाउंसमेंट किया है। मतलब एक शेयर के बदले में 4.5 रुपीज़ दिया जाएगा। और इनका जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है दोनों ही अनाउंसमेंट हो चुका है, दोनों ही फर्स्ट फरवरी को देने का अनाउंसमेंट किया गया है। मतलब अगर आपको इसका बेनिफिट चाहिए होगा तो आपको 31 जनवरी तक इसे बाई करके इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो इस शेयर को आप अपने वॉच लिस्ट में जरूर ऐड करके रखिएगा और इस पर ध्यान देते रहिएगा। अगला स्टॉक है H P C L, Hindustan petroleum corporation limited. क्योंकि हम जानते हैं कि इसका काम इनका पेट्रोलियम में वर्क चलता है और ये शेयर आज इतना इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि आज इनका हमें फाइव परसेंट अपर सर्किट मार के देखा हुआ है। मतलब आज इन्होंने अपर सर्किट मारा है पाँच परसेंट का, और जो कि इनका करंट प्राइस अभी फोर थर्टी रुपीज़ के आसपास हमें देखने को मिल रहा है आफ्टर फाइव परसेंट अपर सर्किट। इन्होंने रिसेंटली अनाउंस कर दिया अपने इन्वेस्टरों को Dividend देने का, जो कि फिफ्टीन रुपीज़ पर शेयर देने का इन्होंने अनाउंसमेंट किया है। मतलब एक शेयर के बदले में आपको पंद्रह रुपीज़ मिलेंगे आपके अकाउंट में। और इन्होंने एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट दोनों ही अनाउंस कर दिया है, दोनों ही सेवन फरवरी तक इन्होंने अनाउंस देने का ऐलान किया है। मतलब अगर आपको इसका बेनिफिट चाहिए होगा तो सात फरवरी से पहले यानी छः फरवरी तक इसे बाई करके इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो इस शेयर को आप वॉच लिस्ट में ज़रूर रखिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट शेयर है अभी तक का, क्योंकि पेट्रोलियम से रिलेटेड शेयर है और ये एक गवर्नमेंट स्टॉक भी है। तो इस शेयर को आप नज़र अपने ज़रूर रखिएगा। हमारा अगला स्टॉक है रीट्स लिमिटेड, क्योंकि हम जानते हैं कि ये एक रेलवे स्टॉक का सबसे मशहूर शेयर भी है रीट्स लिमिटेड, जो कि हमें लगभग तीन सौ साढ़े तीन सौ परसेंट देखने को मिला है अपर ये इन्होंने अपने एक साल में अपने इन्वेस्टरों को रिटर्न दिया है तीन सौ परसेंट से ज़्यादा। और ये आगे भी इनका कहा जा रहा है कि आगे भी और अच्छा रिटर्न देता हुआ हमें दिखेगा इलेक्शन तक। तो इस शेयर को तो आप नज़र में ज़रूर रखिएगा, क्योंकि इनका जो अभी करंट प्राइस है वो फाइव थर्टी वन रुपीज़ के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। और इन्होंने भी रिसेंटली अनाउंस कर दिया है अपने Dividend का मीटिंग करने का, मतलब कि जो मीटिंग होने वाला है ना उसमें ये अनाउंसमेंट करेंगे कि कितना अपने इन्वेस्टर को Dividend देंगे। और जो इस मीटिंग का जो डेट है वो है फर्स्ट फरवरी, जिस दिन हमारा बजट है उस दिन ये अपना Dividend का मीटिंग करेंगे और ये कितना इन्वेस्टर अपने इन्वेस्टरों को Dividend देंगे उसका ये अनाउंसमेंट करने वाले हैं। और इन्होंने एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट दोनों ही पहले ही अनाउंस कर दिया है Dividend देने का, जो कि नाइन्थ फरवरी को देने का इन्होंने अनाउंसमेंट किया है। मतलब एक फरवरी को मालूम चल रहा है कितना Dividend देंगे और नौ फरवरी को आपको Dividend आपके अकाउंट में मिल जाएगा। तो इसलिए इसके पहले यानी आठ फरवरी तक इसे बाई करके इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो इस शेयर को आप ज़रूर से ज़रूर आप वॉच लिस्ट में ऐड कीजिएगा। अगला स्टॉक है बी ई एल यानी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। क्योंकि कंपनी ये इतना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये कंपनी एक डेप्ट फ्री स्टॉक है और साथ ही साथ ये गवर्नमेंट स्टॉक भी है। और इनका जो करंट प्राइस अभी जो चल रहा है वो लगभग वन एटी एट रुपीज़ के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। ये काफ़ी कम हमें देखने को मिल रहा है क्योंकि जब डेप्ट फ्री कंपनी होती है उसकी प्राइस हमें फाइव हंड्रेड के क्रॉस देखने को मिलता है। और क्योंकि इन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया है अपने बोर्ड का मीटिंग करने का, और जो मेन पर्पज़ है बोर्ड का इस जो मीटिंग करने वाला उनका है Dividend अनाउंसमेंट का, और साथ ही साथ अपने क्यू थ्री रिजल्ट का भी अनाउंसमेंट करने वाले हैं। तो ये जो मीटिंग होने वाला बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और जो ये इसका जो डेट रखा गया है बोर्ड का मीटिंग का वो है उनतीस जनवरी, मैंने आज के दिन ये अनाउंसमेंट किया जाएगा। तो इस शेयर को आप अपने नज़र में ज़रूर रखिए और आज के दिन देखिएगा ये कितना अनाउंसमेंट करते हैं, नहीं तो मैं आपको इन्फॉर्म कर ही दूंगा कि इसमें क्या अनाउंसमेंट इन्होंने किया है। तो इस शेयर को आप अपने वॉच लिस्ट में जरूर ऐड करके रखिएगा। अगला स्टॉक है एन टी पी सी लिमिटेड, जिसका करंट प्राइस हमें मात्र हमें थ्री हंड्रेड एट रुपीज़ के आसपास देखने को मिल रहा है। क्योंकि ये गवर्नमेंट स्टॉक है तो इन्होंने भी अनाउंसमेंट कर दिया अपने Dividend का मीटिंग करने का, मतलब कि इस मीटिंग में ये डिसाइड करेंगे कि अपने इन्वेस्टरों को ये Dividend कितना देने वाले हैं। और जो इस मीटिंग का जो डेट है वो है उनतीस जनवरी, मतलब आज के दिन ये अनाउंसमेंट करेंगे कि ये कितना अपने इन्वेस्टरों को Dividend देंगे। और साथ ही साथ इन्होंने एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट दोनों ही अनाउंसमेंट कर दिया है, मतलब कि ये इस दिन ये Dividend अपना देने वाले हैं, जो कि छः फरवरी को अपना ये Dividend दे देंगे अपने इन्वेस्टरों को। तो अगर आप इसे पाँच फरवरी तक इसे बाई कर लेते हैं तो आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं इसका Dividend का। तो इस शेयर को भी आप, आप अपने वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड करके रखिएगा। अगला स्टॉक है कैप्री ग्लोबल कैपिटल लिमिटेड। इसका करंट प्राइस अभी नाइन थर्टी एट रुपीज़ आसपास हमें देखने को मिल रहा है। इन्होंने रिसेंटली अनाउंस कर दिया है अपने इन्वेस्टरों को stock bonus देने का, जो कि वन इस टू वन का रेशियो है। मतलब अगर आपके पास इसका एक शेयर भी होगा तो इसके बदले में आपको एक शेयर एक्स्ट्रा मिलेंगे और टोटल जो आपके पोर्टफोलियो में हो जाएंगे दो शेयर आफ्टर stock bonus. और इन्होंने जो एक्स डेट है और रिकॉर्ड डेट है दोनों ही अभी तक अपकमिंग है, मतलब जैसे ही कोई इसका अनाउंसमेंट किया जाता है मैं आपको इसके बारे में इन्फॉर्म कर दूंगा। आज का आखिरी स्टॉक है और आज का सबसे स्पेशल स्टॉक भी है जिसका नाम है Indian Oil कॉरपोरेशन लिमिटेड। इस शेयर आज ये इतना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हमने थोड़ा दिन पहले ही इसका रिजल्ट देखा, काफ़ी शानदार हमें रिजल्ट देखने को मिला इनके तरफ से, काफ़ी अच्छा इनका नेट प्रॉफिट हमें देखने को मिला है, जिसके कारण शेयर मार्केट में आज इनका अगर हम देखेंगे तो लगभग यह चार परसेंट का अपर सर्किट लगा हुआ है और ये एक दिन पहले भी दो परसेंट का अपर सर्किट लगा हुआ था। तो काफ़ी अच्छा हमें इनके तरफ से देखने को मिल रहा है और जो इन्वेस्टर है वो काफ़ी इंटरेस्ट अब दिखा रहे हैं। बहुत सारे एनालिस्ट हैं जो ये कह रहे हैं कि ये शेयर अब आने वाले समय में 200 क्रॉस कर सकता है, पर वो आगे, आगे देखा जाएगा क्या होता है। लेकिन फिलहाल अभी एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है, एक मोतीलाल ओसवाल करके बहुत ही बड़े ब्रोकरेज फर्म है जो कि बहुत सारे जो स्टॉक होते हैं उनको ये रिकमेंड करते हैं या उनके ऊपर ये राय देते हैं कि क्या खरीदारी करना चाहिए या नहीं। इन्होंने Indian Oil कॉरपोरेशन लिमिटेड के ऊपर खरीदारी करने की राय दी है, यानी बाइंग का रिकमेंडेशन दिया है, जो कि अभी करंट प्राइस 143 रुपीज़ के आसपास देखने को मिल रहा है। इन्होंने अपने तरफ से टारगेट दिया है 165 रुपीज़ का, इनके तरफ से हमें टारगेट देखने को मिल रहा है मोतीलाल ओसवाल। तो जाहिर सी बात है ये 165 का 200 भी क्रॉस कर सकता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे एनालिस्ट हैं जो बड़े बड़े एनालिस्ट हैं जिनका मानना है कि ये आने वाले समय में 200 क्रॉस करेगा, क्योंकि इनका जो इस बार का जो रिजल्ट देखने को मिला है काफ़ी शानदार देखने को मिला है और कहा जा रहा है कि जो बजट आने वाला है उसमें भी हम इससे रिलेटेड कुछ हम देखेंगे अनाउंसमेंट होता हुआ। तो इस शेयर को आप अपने नज़र में ज़रूर रखिएगा और वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड कीजिएगा, क्योंकि ये आज का स्पेशल स्टॉक भी है, तो इसे देखते रहिएगा। तो दोस्तों आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप चाहते हैं हमारे टीम को अप्रिसिएट करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारे टीम को अप्रिसिएट कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता, बता सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों हम इतना ही रखते हैं। Thank you.